नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी कमीशन दोस्तों किस कारण से बंद हुई है। क्या दोस्तों आपको पता है कि कंपनियों ने इसे अपनी मर्जी से बंद नहीं किया है? क्या आपको पता है कि किस और वजह से इस तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी कमीशन को बंद किया गया है? तो आज की वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहना, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और कॉमेंट करके दोस्तों जरूर बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। और यदि आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप ज्वाइन हो जाएं हमारी टेलीग्राम की फैमिली में भी। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि पिछले कई महीनों से यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी का तांडव चल रहा था। प्रमोटर दवा के सिम बेच रहे थे और रिटेलर अपनी शॉप पर बैठकर इस नज़ारे को देख रहे थे। अब दोस्तों यहाँ पर जो है सबका एक दिन आता है। सबसे पहले शुरुआती दौर में रिटेलर मजा ले रहे थे, उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं मार्केट में प्रमोटर। यहाँ पर कंपनियों ने अपने आप को और मजबूत करने के लिए यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जोड़ने के लिए तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी कमीशन यानी कि एमएनपी एफआरसी कस्टमर को जोड़ने के लिए यहाँ पर मार्केट के अंदर भसड़ मचा दी। अब दोस्तों इसको देखते हुए यहाँ पर जो है ट्राई के पास जो है कंप्लेंट जाने लगी चारों तरफ से। तो गाइस यहाँ पर जो है ट्राई जो है सभी कंपनियों को आदेश देते हैं कि उनको इस तरीके से काम करना है और आपको प्राइस जो है मिनिमम कितना रखना है और हाईएस्ट इतने तक रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो है टेलीकॉम कंपनियों को कंट्रोल में करने के लिए गवर्नमेंट ने जो है ट्राई सब कुछ ट्राई के हाथ में दे रखा है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर जो जब देखा गया कि सभी टेलीकॉम कंपनियां तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी को दोस्तों यहाँ पर फ्री में बांट रही हैं। अब गाइस यहाँ पर जो दिक्कत तो कुछ नहीं थी, फ्री में बांटे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कंपनी के अपने लालच के पीछे रिटेलर का यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन सौ निन्यानवे की एमएनपी एफआरसी पर यहाँ पर रिटेलर को तीन सौ निन्यानवे का कमीशन दिया जा रहा था। अब भाई यहाँ पर दोस्तों अब यहाँ पर दिक्कत तो कुछ नहीं थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ट्राई ने थोड़ा सा बदलाव किया और कंपनियों के ऊपर जो है यहाँ पर जो है उन्होंने एक निर्देश जारी किया। मान लीजिए किसी चीज़ की कीमत तीन सौ रुपये है और वहाँ पर जो है कंपनी का तीन सौ रुपये यानी कि मान लीजिए तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी यदि यहाँ पर प्रमोटर नहीं होते हैं तो यहाँ पर रिटेलर को तीन सौ निन्यानवे की एमएनपी एफआरसी करनी पड़ती है। अब यहाँ पर दोस्तों कंपनी की मर्जी है तो उस पर रिटेलर को कितना कमीशन दे, थोड़ा दे या ज़्यादा दे, वो कंपनी की मर्जी है। अब गाइस यहाँ पर जो अब उन्होंने कहा है कि यहाँ पर रिटेलर जितने भी रिटेलर हैं वो तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी करेंगे तो यहाँ पर उनको कस्टमर से तीन सौ निन्यानवे रुपये ही लेने पड़ेंगे। और गाइस यहाँ पर जो है प्रमोटर के लिए भी यही निर्देश जारी किया, यदि कोई बंदा तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी करता है तो उसे भी कस्टमर से तीन सौ निन्यानवे रुपये ही लेने पड़ेंगे, वरना दोस्तों वो एमएनपी नहीं करेंगे। या तो ये शर्तें लागू की जाएं या दोस्तों ये एमएनपी सर्विसें जो हैं, जो बंद, जो तीन सौ निन्यानवे वाली एमएनपी एफआरसी चल रही है, या तो इसको पूरी तरीके से रोक दिया जाए, या यहाँ पर जो यदि रिटेलर सेल करे या प्रमोटर सेल करे उनको जो है कस्टमर से चार सौ रुपये लेने ही होंगे। और दोस्तों इसी प्रकार जो है यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे की एमएनपी एफआरसी को जो है ट्राई के द्वारा जो है बंद करा दिया गया है। दोस्तों अब आने वाले कुछ ही दिनों में आपको नए प्लान देखने को मिलेंगे। यदि ये, ये तीन सौ निन्यानवे M N P F R C रहेगी, लेकिन यहाँ या रही तो दोस्तों यहाँ पर बंद तो नहीं हो पाएगी, लेकिन यहाँ पर जो रिटेलर के लिए पहले की तरह यहाँ पर कमीशन कर दिया जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पर जो है जितनी भी कंपनियां हैं, यहाँ पर मान लीजिए एयरटेल को देख लीजिए और यहाँ पर जियो को देख लीजिए, इन कंपनियों को तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा था कि उनके दबा के उनके पास कस्टमर आ रहे थे और यहाँ पर वी को काफ़ी ज़्यादा लॉस देखने को मिला। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कि कस्टमर जो है बीएसएनएल में भी पोर्ट करा रहे थे वीआई की सिम को। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा थोड़ा तो एक दूसरे का कंपनी एक दूसरे में जाती है, लेकिन यहाँ पर वी को काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ। इस मामले में मान लीजिए कि यहाँ पर वी को थोड़ी सी राहत मिली है, पोर्टिंग की जो संख्या है वो घट जाएगी, क्योंकि गाइस यहाँ पर जो है अब कंपनी उतना कमीशन बैक नहीं देगी, तो यहाँ पर मार्केट में आपको प्रमोटर जो है करीबन मान लीजिए आपको पाँच से दस परसेंट भी प्रमोटर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। जिससे कि इस एक मार एक एरिया में दस किलोमीटर के एरिया में मान लीजिए सौ प्रमोटर घूम रहे हैं, तो गाइस यहाँ पर जो आपको पाँच से दस प्रमोटर भी देखने को नहीं मिलेंगे ढंग से। तो दोस्तों यहाँ पर यही कारण था कि तीन सौ निन्यानवे वाली M N P F R C को ट्राई द्वारा, ट्राई के कहने पर ही बंद किया गया है कि यहाँ पर यदि सिम सेल होगी एम एन पी तीन सौ निन्यानवे की की जाएगी तो यहाँ पर कस्टमर से तीन सौ निन्यानवे रुपये ही ले जाएंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर रिटेलर को जो है काफ़ी हद तक लॉस झेलने को देखना, यानी कि रिटेलर को काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर प्रमोटर तो है एक जॉब कर रहे हैं, उनको तो बेचना ही बेचना है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है रिटेलर की जो शॉप चलती है वो कमीशन के ऊपर चलती है। तो दोस्तों यहाँ आपके लिए गुड न्यूज़ निकल के आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों पंद्रह तारीख लास्ट डेट रखी गई है कि पंद्रह तारीख के बाद तीन सौ निन्यानवे वाली एम एन पी कोई भी नहीं की जाएगी तीनों कंपनियों में, एयरटेल में, वीआई में या जियो में। अब दोस्तों देखा जाएगा पंद्रह तारीख के बाद क्या होता है। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप समझ गए होंगे। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताएं। अब आप समझ गए होंगे कि तीन सौ निन्यानवे वाली M N P F R C किस कारण से बंद हुई है। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।